हेलो, Rajasthani Rekha ki rasoi में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज मैं आपके साथ फिर से एक नई रेसिपी लेके आई हूँ। उम्मीद है आपको ये रेसिपी पसंद आएगी। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना और आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन भी दबा देना ताकि जब भी कोई नई वीडियो आए तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। तो चलिए शुरू करते हैं।
अगर आप राजस्थान की स्पेशल malai kulfi घर पे बनाना चाहते हैं तो ये रेसिपी आपके लिए इसे बनाना बहुत आसान है और ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो आप इस रेसिपी को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो सबसे पहले हमें कढ़ाई में थोड़ा सा पानी डालना है, इससे कि दूध कढ़ाई में लगेगा नहीं। और उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे दूध। मैंने यहाँ पे डेढ़ लीटर दूध यूज़ किया है। गैस की फ्लेम मैंने हाई रखी है और दूध को हम बीच बीच में चलाते रहेंगे। यहाँ पे मैंने बड़ी कढ़ाई ली, इसलिए जब गैस की फ्लेम हाई होगी तब भी दूध बाहर नहीं निकलेगा। अगर छोटी कढ़ाई लेंगे तो आपको गैस की फ्लेम लो रखनी पड़ेगी और इसे बीच बीच में चलाते रहेंगे, टाइम भी ज़्यादा लगेगा, इसलिए आप बड़ी कढ़ाई लीजिए। और यहाँ पे देखिए मैंने गैस की फ्लेम हाई रखी है, फिर भी दूध बाहर नहीं निकल रहा है। दूध को हमें तब तक पकाना है जब तक ये आधा नहीं हो जाता और बीच बीच में चलाते रहना है, किनारों पे जो भी मलाई लगे उसे हमें हटाते रहना है। और ये देखिए दूध आधा हो गया है, हमें दूध को आधा करना है, उससे ज़्यादा हमें इसे नहीं पकाना है। गैस की फ्लेम मैंने यहाँ पे मीडियम कर दी है। और अब हम एक कटोरी लेंगे। कटोरी में मैंने यहाँ पे दूध लिया है आधा ग्लास, उसमें हम कॉर्नफ्लोर ऐड करेंगे। मैंने यहाँ पे डेढ़ चम्मच कॉर्नफ्लोर ऐड किया है। अगर आपके पास कॉर्नफ्लोर नहीं है तो आप इसमें कस्टर्ड पाउडर ऐड कर सकते हैं या फिर आप इसमें मिल्क पाउडर ऐड कर सकते हैं। अगर आप अगर आप ये आइसक्रीम व्रत के लिए बना रहे हैं तो आप इसमें मिल्क पाउडर ऐड कर सकते हैं या फिर आप कुछ भी इसमें मत डालिए, दूध को थोड़ा सा गाढ़ा कर लीजिए। और अब हमें इसमें जो हमने कॉर्नफ्लोर वाला दूध बना के रखा वो थोड़ा थोड़ा करते हुए ऐड करना है और इसे लगातार चलाते रहना है। और हमें तब तक चलाना है जब तक ये दूध में फिर से उबाल नहीं आ जाता। फिर बीच बीच में चलाते रहेंगे। जैसे ही हमने इसमें कॉर्नफ्लोर डाला दूध हमारा गाढ़ा होना शुरू हो गया है। अगर आप कुछ भी नहीं डालना चाहते हैं तो आप दूध को थोड़ी देर और पका लीजिए, ये अपने आप ही गाढ़ा हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए दूध हमारा काफ़ी गाढ़ा हो गया है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे चीनी। मैंने यहाँ पे चार से पाँच चम्मच लिए। थोड़ा सा मैंने इसको ज़्यादा मीठा रखा है। अगर आपको थोड़ा कम मीठा पसंद है तो आप चीनी की क्वांटिटी थोड़ी सी कम कर सकते हैं। थोड़ा सा हम इसमें इलायची पाउडर ऐड कर देंगे। ये फ्लेवर के लिए बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहे तो इसे स्किप कर सकते हैं। हमें इसे दूध को तब तक पकाना है जब तक कि दूध में चीनी अच्छे से घुल नहीं जाती। और ये देखिए चीनी अच्छे से घुल चुकी है। तो अब मैं इसमें कुछ ड्राई फ्रूट ऐड कर रही हूँ। ड्राई फ्रूट इसमें ऑप्शनल है, आप चाहे तो इसे स्किप कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे साबुत ही ऐड किए, आप चाहे तो ड्राई फ्रूट को काट के भी इसमें डाल सकते हैं या फिर आप इसे स्किप कर दीजिए। और दो मिनट के लिए मैंने ड्राई फ्रूट को इसमें पका लिया। उसके बाद हम गैस की फ्लेम बंद कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। ये देखिए मैं आपको चम्मच से दिखाती हूँ, दूध काफ़ी गाढ़ा हो गया है।
हमें इसी तरह की कंसिस्टेंसी चाहिए। जब ये ठंडा होगा तो और ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा। ये देखिए मैं आपको चम्मच के ऊपर दूध लेके दिखाती हूँ। ये देखिए चम्मच के ऊपर दूध की एक कोटिंग हो रही है और जैसे ही हम इसे उंगली से हटा रहे हैं वो हट रहा है। बस ऐसा ही हमें दूध चाहिए। तो ये देखिए 10 से 15 मिनट हो गए, दूध हमारा रूम टेम्परेचर पे आ गया और आपको देख के पता चल रहा होगा कि दूध कितना गाढ़ा हो गया है। तो अब हम इसे डालेंगे मिक्सी के जार में और इसे पीस के तैयार कर लेंगे। आप चाहे तो इसमें ड्राई फ्रूट को भिगो के बाद में भी डाल सकते हैं या फिर आप छोटे-छोटे टुकड़ों में काट के डाल दीजिए। और इस मिश्रण को हमें बीच-बीच में रुकते हुए चलाते रहना है ताकि इसमें एक अच्छे से फॉर्म आ जाए। और ये देखिए दूध हमारा अच्छे से पिस के तैयार हो गया है। अभी ये थोड़ा सा पतला लग रहा है, लेकिन जैसे आइसक्रीम जमेगी ये काफ़ी गाढ़ा हो जाएगा। तो मैंने यहाँ पे मिट्टी के बर्तन लिए, आप चाहे तो आइसक्रीम मोल्ड ले सकते हैं या फिर आप किसी कंटेनर में या बड़े बर्तन में भी जमा के तैयार कर सकते हैं। तो अब हम इसे 7 से 8 घंटे के लिए रख देंगे फ्रीज़र में। यहाँ पे मैंने जो कुल्हड़ है उसके ऊपर ढक्कन लगा दिया और बाकी के जो बर्तन है उनके ऊपर हम क्लिंग रैप लगा देंगे। आप चाहे तो इसकी जगह फॉइल पेपर भी लगा सकते हैं या फिर आप इसे किसी कटोरी से ढक के रख दीजिए। फ्रीज़र में रखना है, 7 से 8 घंटे में हमारी kulfi जम के तैयार हो जाएगी। तो ये देखिए kulfi हमारी जम के तैयार हो गई है। जो हमने क्लिंग रैप लगाए थे उसे हम हटा लेंगे और मैं आपको चम्मच से दिखाती हूँ कि हमारी आइसक्रीम कितनी अच्छी बन के तैयार हुई है। आपको जब भी आइसक्रीम खानी हो आप इसे 5 मिनट पहले बाहर निकाल के रख दीजिए और उसके बाद आप इसे खा सकते हैं। यह आइसक्रीम बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है, तो आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। उम्मीद है आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। रेसिपी अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं फिर से एक नई रेसिपी के।